आप सभी को सुप्रभात और जय सद्गुरुदेव। मैं नीतू आपका हिंदी साप्ताहिक सत्संग में स्वागत करती हूँ। यह सत्संग मैंने एडिसन न्यू जर्सी से ज्वाइन किया है। आजकल के जीवन में हम अपने शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक जरूरतों और जिम्मेदारियों में पूरी तरह से व्यस्त हो चुके हैं। इस व्यस्तता में एक जरूरी चीज हम भूल गए हैं, वह है हमारी आत्मिक जरूरत। इसलिए यह वाकई में बड़े सौभाग्य और बड़े हर्ष की बात है कि हम अब अपने जीवन में vihangam yoga को जोड़कर आत्मा के वास्तविक चेतन आवश्यकताओं को भी पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। इस प्रयास के क्रम में आज हम सभी इस सत्संग से जुड़े हैं। सत्संग अध्यात्म जगत की एक प्रमुख कड़ी है जो हमें हमारे जीवन के वास्तविक लक्ष्य से जोड़ता है। तो आइए बिना विलंब किए हम आज के सत्संग का आरंभ करते हैं। सर्वप्रथम आज के सत्संग में हम सब आवाहन करेंगे सद्गुरुदेव का स्वागत गान के माध्यम से। सबसे आग्रह है कि वे हाथ जोड़कर अपने को अनम्यूट म्यूट पर रखकर स्वागत गान में शामिल हों।
आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए।
आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए।
अध्यात्म विद्या दिव्य ज्योति सोम रस बरसाइए।
अध्यात्म विद्या दिव्य ज्योति सोम रस बरसाइए।
आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए।
आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए। आज स्वागत नित्य गुरुवर।
दोष दुर्गुण दूर करके शुद्ध हंस बनाइए।
दोष दुर्गुण दूर करके शुद्ध हंस बनाइए।
भेद गम गति ज्ञान गर्जन शक्ति द्वार हटाइए।
वेद गम गति ज्ञान गर्जन शक्ति द्वार हटाइए। आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए। आज स्वागत नित्य गुरुवर।
खुले द्वारा शब्द सागर भक्त जन अनवाइए।
खुले द्वारा शब्द सागर भक्त जन अनवाइए।
जन सदा फल विश्व शिक्षक आन बचाइए।
जन सदा फल विश्व शीर्षक शान आन बचाइए। आज स्वागत नित्य गुरुवर संत शुभागम आइए। आज स्वागत नित्य गुरुवर आज स्वागत नित्य गुरुवर आज स्वागत नित्य गुरुवर।
अब sadguru देव की उपस्थिति में उनके चरणों में प्रार्थना अर्पित करेंगे विश्व की शांति और मंगल कामना हेतु मंगल गान के द्वारा। मैं सबसे पुनः आग्रह करूँगी कि स्वयं को म्यूट पर रखकर हाथ जोड़कर मंगल गान में शामिल हों।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
वर्ग द्वंद्व अशांति दूर कर भाव भेद मिटाइए। वर्ग द्वंद्व अशांति दूर कर भाव भेद मिटाइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
सार्वभौम समष्टि सत्ता ध्यात्म राज्य बनाइए। सार्वभौम समष्टि सत्ता ध्यात्म राज्य बनाइए।
अध्यात्म राज्य बनाइए।
भेष भाषा भाव जगमय ज्ञान पर दर्शाइए।
भेष भाषा भाव जगमय ज्ञान पर दर्शाइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
समृद्धि सुख शांति धरातल स्वर्ग भूमि बनाइए। समृद्धि सुख शांति धरातल स्वर्ग भूमि बनाइए।
स्वर्ग भूमि बनाइए।
विश्व शिक्षक जन सदा फल नीति स्वर अपनाइए।
विश्व शिक्षक जन सदा फल नीति स्वर अपनाइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए।
वर्ग द्वंद्व अशांति दूर कर भाव भेद मिटाइए। वर्ग द्वंद्व अशांति दूर कर भाव भेद मिटाइए।
विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए। विश्व शांति नाम मंगल परम guru को ध्याइए। परम guru को ध्याइए। परम guru को ध्याइए।
मैं पुनः आज के सत्संग में सभी का स्वागत करती हूँ। सत्संग के प्रमुख पड़ाव स्वर्वेद ज्ञान से जुड़ने से पहले एक मुख्य सूचना। 12 अगस्त को एडिसन के रॉयल एल्बर्ट पैलेस में दिव्य sadguru स्वतंत्र देव जी महाराज के पवित्र दिव्य दर्शन का सौभाग्य हम सभी को प्राप्त हुआ है। sadguru को सबसे बड़ा तीर्थ कहा जाता है। उनके पवित्र दर्शन से हमारा मन शुद्ध होता है, हमारे कर्म शुद्ध होते हैं और हम परिवर्तित होते हैं। सबसे आग्रह है कि समय निकालकर इस अत्यंत दुर्लभ अवसर का लाभ लें। इसके लिए कृपया us.vihangamyoga.org पर रजिस्टर करें। ये लिंक चैट बॉक्स में भी आ, डाल दिया जाएगा, तो आप वहां से ले सकते हैं। आज के सत्संग में हम स्वर्वेद ज्ञान की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए स्वर्वेद के दिव्य ज्ञान से जुड़ेंगे। हम सभी प्रयास करेंगे स्वर्वेद के दोहे अपनी बुद्धि के धरातल से समझने के लिए, और sadguru देव से प्रार्थना है कि यह ज्ञान हमें अनुभव से भी समझ में आने लगे।
यह एक इंटरैक्टिव सेशन होगा, इसलिए कृपया प्रश्न पूछें और अपने विचार और समझ शेयर करें जब वक्ता दोहा और इनका अर्थ समझा दें। हमारे आज के वक्ता हैं सदगुरुदेव के अनन्य शरण शिष्य सुधांशु जी, जो निरंतर सेवा में रहते हैं और हमें सेवा के लिए प्रेरित करते हैं। सुधांशु जी ने अपनी भावपूर्ण वाणी से अनेक सत्संगों में हमें स्वर्वेद के दिव्य ज्ञान से जोड़ा है। तो आए हम सभी स्वर्वेद के दिव्य दोहे और उनका विस्तृत भाष्य श्रवण करें। सुधांशु जी, आपसे निवेदन है कि हमें आप अपनी वाणी और अनुभव से लाभान्वित करें। आप सुधांशु जी।
बहुत बहुत धन्यवाद नीतू जी। आप सभी को मेरी आवाज आ रही है?
जी,
जी, धन्यवाद। शरण जी जी जी।
आप शेयर करेंगे सुधांशु जी, मैं
न- जी जी, मैं शेयर करूंगा। शरण शरण मैं शरण हूँ, हे गुरु बंदी छोर। वारो हे गुरु यह सौ बार निहोर। जनाधीन वंदन करूं केहि विधि की जय सेव। वार पार की गम नहीं, नमो नमो गुरुदेव। माया लोक छुड़ाय कर चेतन लोक निवास। सदगुरुता को जानिए भक्ति मुक्ति जेहि पास।
तीन लोक नवखंड में गुरु से बरा न कोय। करता करे न कर सके, गुरु करे सो होय। परम वंदनीय अध्यात्म मार्तंड बीस कला विभूषित सदगुरुदेव भगवान के चरणों में कोटि कोटि नमन। परम पूजनीय माता जी के चरणों में कोटि कोटि नमन। सदगुरु पद उत्तराधिकारी संत प्रवर विज्ञान देव जी महाराज के चरणों में कोटि कोटि नमन। संत श्री नामदेव जी महाराज के चरणों में कोटि कोटि नमन। संपूर्ण आचार्य परिवार के चरणों में कोटि कोटि नमन। एवं इस विहंगम योग परिवार से इस सत्संग में जुड़े आप सभी गुरु भाई बहनों और अध्यात्म जिज्ञासुओं को मेरा कोटि कोटि नमन। हम सभी आज इस साप्ताहिक सत्संग में जुड़े हैं और हर सप्ताह की भांति हम लोग उस सदग्रंथ के दोहों पर चर्चा करने का प्रयास करेंगे, जिसे स्वामी जी ने अपने हृदय की चिंता मणि कहा है। एक और अद्भुत बात आज के सत्संग में यह है कि आज जब हम सभी सत्संग से जुड़े हैं, हम सभी अपने वर्तमान सदगुरुदेव आचार्य श्री स्वतंत्र देव जी महाराज का छिहत्तरवां जन्मोत्सव भी मना रहे हैं। तो आप सभी को इसकी हार्दिक बधाई और इसी शुभ घड़ी में आज के सत्संग को हम आरंभ करते हैं। तो आज जिस दोहे पे हम सभी को अपने विचारों को रखना है, जिस दोहे पे हम सभी को अपने बुद्धि के धरातल से समझने का प्रयास करना है, वह दोहा द्वितीय मंडल द्वितीय अध्याय का सोलहवां दोहा है, जो आप सभी को आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मैं आप सब में किन्हीं एक गुरु भाई गुरु बहन से निवेदन करना चाहूँगा कि वे आगे आएँ और इस दोहे को पढ़ें और इसके भाष्य को हम सभी के सामने रखें। आप में से कोई एक आगे आके इस दोहे का पाठ करें।
जय सदगुरुदेव। सहज योग अभ्यास से दिन दिन जड़ गुण जाए, प्रकटे चेतन शुद्ध गुण आत्मिक बल आय।
जी, इसका भाष्य भी पढ़ लें एक बार।
सहज योग के चेतन अभ्यास से जड़ गुणों का प्रतिदिन अभाव होता है और आत्मा के शुद्ध चेतन गुणों के प्रादुर का प्रादुर्भाव होता है एवं आत्मिक बल पूर्ण रूप से प्रकट हो जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद इस अद्भुत भाव से इस दोहे का पाठ करने के लिए और इसके भाष्य को हम सभी के सामने रखने के लिए। पिछले कई सप्ताहों से हम लोग जिन दोहों का पाठ कर रहे हैं, उस दोहे में हम सभी को एक भाव जो समझ में आया है सामान्य रूप से कि स्वामी जी ने इस बात की चर्चा की है कि किस प्रकार हम हमारी चेतना को इस प्रकृति से हटाकर उस परमपिता परमेश्वर में लगाएँ। और उसी विषय के क्रम में यह जो दोहा है, इस दोहे को भी हम देख सकते हैं। स्वामी जी ने इस दोहे में क्या कहा? सहज योग अभ्यास से दिन दिन जड़ गुण जाए। तो जो सहज योग का अभ्यास है, vihangam yoga का जो अभ्यास है, उसके अभ्यास से हमारे जड़ गुणों का प्रतिदिन अभाव होता जाता है। प्रकटे चेतन शुद्ध गुण आत्मिक बल आए। और क्या होता है? जैसे जैसे हमारे जड़ गुणों का अभाव होता है, वैसे वैसे हमारे चेतन गुण प्रकट होते हैं और हमारा आत्मिक बल जो होता है वह बढ़ता है। यहाँ पर एक बात हम गौर करेंगे, यहाँ पर स्वामी जी ने चेतन गुण के प्रकट होने का वर्णन किया है। चेतन गुण का हमारे अंदर पहले से है, ऐसा नहीं है कि चेतन गुण हमारे अंदर नहीं है, वह प्रकट होता है। कोई नया गुण हम ला नहीं रहे हैं, यहाँ पर जो चर्चा है उस गुण के प्रकट होने की है। तो वह गुण गौण कब था? जब तक जड़ गुण था। जैसे जैसे जड़ गुण का अभाव होता है, वैसे वैसे चेतन गुण प्रकट होने लगते हैं।
अब यहाँ पर बात आती है कि जो जड़ गुण है वह हमारे अंदर कब से हैं और वह हमारे अंदर किस प्रकार बलशाली होते जाते हैं। आप सभी ने स्वर्वेद में स्वामी जी ने जब इस बात का वर्णन किया है कि किस प्रकार आत्मा इस शरीर में आती है, इसको आप सभी ने पढ़ा है, जहां पर स्वामी जी ने छह देहों का वर्णन किया है। तो जो हमारी शुद्ध अवस्था है वहां पर हमारे अंदर जो गुण है, आत्मा के जो अपने गुण है, वह क्या है? जो शुद्ध चेतन गुण है वह है इच्छा, ज्ञान और प्रयत्न। यह आत्मा का शुद्ध गुण है, चेतन गुण है। आत्मा में ज्ञान है, आत्मा में इच्छा है और उस इच्छा को पूर्ण करने के लिए प्रयत्न का गुण है। लेकिन जब आत्मा इस प्रकृति में आती है और जड़ गुणों का हमारे के साथ संयोग होता है तो क्या होता है? जो आत्मा का जो चेतन गुण है ज्ञान, उसके ऊपर आवरण आने लगता है। और जब उसके ऊपर आवरण आने लगता है तो क्या होता है? संत प्रवर ने अपनी वाणियों में कई बार कहा, जो अज्ञान है वह ज्ञान, वह अज्ञान है क्या? जो जो सत्य ज्ञान है उसका अभाव ही तो अज्ञान है। तो उसका अभाव कैसे होता है? उसका अभाव जब हमारे ऊपर प्राकृतिक गुणों का प्रभाव बढ़ने लगता है, जैसे हम इस शरीर में आते हैं तब उस सत्य ज्ञान का अभाव हो जाता है। जब आत्मा अपने शुद्ध स्वरूप में है, उसे ज्ञान है अपने लक्ष्य का, उसे ज्ञान है कि उसका उद्देश्य क्या है, उस परमपिता परमेश्वर की प्राप्ति, उन्हीं में संलग्न रहना। लेकिन जैसे जैसे उसके ऊपर प्राकृतिक आवरण आने लगते हैं, प्राकृतिक गुण आने लगते हैं, वह ज्ञान धीरे धीरे विस्मरण होने लगता है। उसके ऊपर क्या आ जाता है? उसके ऊपर प्राकृतिक गुण आने लगते हैं।
त्रिगुण त्रिताप हम सभी जानते हैं, सतोगुण है, रजोगुण है, तमोगुण है। इन गुणों के प्रभाव से हम अपने जीवन के सभी प्रकार के कार्यों को करते हैं और जिस गुण के प्रभाव में हम उस कार्य को कर रहे हैं उसके हिसाब से वह हमारे लिए फल प्रदाता बनता है, फलों का निर्माण करता है। और इस प्रकार इस संसार में हमारा बंधन और मजबूत होता जाता है, हम उसमें और फंसते चले जाते हैं। किंतु इसमें गौर करने वाली एक बात यह भी है कि आत्मा के उस ज्ञान गुण पर आवरण तो आ गया, किंतु आत्मा का जो वह चेतन गुण है कि उस परमानंद के खोज में रहना, तो उस प्रकृति में आने के बाद भी हम उसी आनंद के खोज में हैं। लेकिन प्राकृतिक गुणों का ऐसा आवरण है कि उस आनंद को हम कहाँ खोज रहे हैं? उस आनंद को हम वहाँ खोज रहे हैं जहाँ हमारी चेतना लगी है। और चेतना कहाँ लगी है? चेतना लगी है प्रकृति में। तो उस आनंद को हम खोज रहे हैं संसार की सभी वस्तुओं में। उस आनंद को हम खोज रहे हैं नौकरी में, पैसे में, घर, गाड़ी, परिवार, समाज और समस्त सांसारिक भोगों में। और जैसे जैसे हम इन भोगों में डूबते जाते हैं, हमारे प्राकृतिक गुण हम पर हावी होते जाते हैं। और जैसे जैसे प्राकृतिक गुणों की प्रगाढ़ता बढ़ते जाती है, आत्मिक बल वैसे वैसे घटता जाता है। इसीलिए अध्यात्म पथ को उल्टा मार्ग बतलाया गया, जो कि प्रकृति से उलट के रास्ता है। इसको लेकर के एक कहानी के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं कि एक बहुत बड़े साधु किसी गांव में रहते थे और उनसे ज्ञान प्राप्त करने के लिए, उनसे अपनी इच्छाओं की प्राप्ति के लिए सारे धनी मानी लोग आते जाते रहते थे।
उस साधु की साधना ऐसी थी कि वो जो भी बोल देते थे वह हो जाता था। तो कोई आके कहता मुझे व्यापार में नुकसान हो रहा है, ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, जो माँगता वो कह देते और वो हो जाते। तो कुछ समय के बाद साधु ने सोचा कि यहाँ पर जो भी मेरे पास आता है सांसारिक इच्छाओं को ही लेके आता है, तो भगवान को तो कोई माँगता नहीं, तो इसका क्या किया जाए, ऐसे तो ये और प्रकृति में धंसते चले जाएँगे। तो एक दिन जब सब लोग आए तो साधु उनसे कहते हैं कि आप जो हमसे मांगते हैं वो तो मैं आपको पूरा कर ही देता हूँ, लेकिन वो पूरा तो मैं भगवान से बोल के करता हूँ, तो क्यों ना आपकी पहचान मैं भगवान से करा दूँ, तो आप जो मांगेंगे भगवान आपको दे ही देंगे, मेरी आवश्यकता क्या है बीच में। तो उन सभी लोगों को, सेठ लोगों को बड़ा पसंद आया कि ये तो बड़ा अच्छा है, सीधा उनसे ही बात हो जाएगी, इनकी तो जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो बोले हाँ ठीक है, यह व्यवस्था तो बड़ा उत्तम है, यही करते हैं। तो बोले ठीक है, आप बैठिए, जैसा ऐसा मैं बोलता हूँ आप भी मेरे पीछे पीछे दोहराइए, भगवान आपको मिल जाएँगे। सब बैठे और साधु ने बोलना शुरू किया कि हे प्रभु, आप बहुत दयालु हैं, मेरी सारी इच्छाओं को पूरी करने वाले हैं, लेकिन मेरे जीवन में बहुत कष्ट है। हर समय कभी इनकम टैक्स का टेंशन है, कभी व्यापार में घाटा का टेंशन है, तो हमारे जीवन में बहुत कष्ट है। जैसा ऐसा साधु बोलते जा रहे थे, पीछे पीछे सभी लोग बोलते जा रहे थे। तो कहते हैं कि सो इन सब कष्टों के छुटकारा के लिए अगले जन्म में आप मुझे घोड़ा, कुत्ता, बिल्ली ऐसा कुछ बना दीजिएगा जिससे मुझे ये सारे कष्ट ना हो। जैसे ही उन्होंने यह कहा, सारे के सारे लोग आँख खोल के पूछे ये क्या कह रहे हैं। तब साधु ने समझाया कि ये जितने भी सुखों के पीछे आप भाग रहे हैं, ये सारे सुख तो आप अन्य योनियों में भी पा ही सकते हैं, लेकिन यह मानव योनि का कुछ विशेष प्रयोजन है। अगर इस योनि में उसको नहीं प्राप्त किया तो फिर इस योनि में आने का फायदा क्या हुआ? इस योनि में आकर के भी आपने वही कर्म किया जो चौरासी लाख योनियों में आप कर रहे थे, उसी सांसारिक भोगों के पीछे भागते रहना। तो आपने नया कुछ किया क्या? तो इस कहानी से हमें समझ में क्या आता है कि जो हमारे जड़ गुण हैं वह हमारे आत्मिक बल को कमजोर करने वाले हैं, हमारे जो वास्तविक लक्ष्य हैं उससे हमें दूर हटाने वाले हैं।
तो उसकी प्राप्ति के लिए स्वामी जी ने क्या कहा? इस दोहे का पहला जो वाक्य है, सहज योग अभ्यास से दिन दिन जड़ गुण जाए। स्वामी जी ने कहा कि सहज योग के अभ्यास से, vihangam yoga के अभ्यास से यह जो जड़ गुण है, यह धीरे धीरे करके जाने लगता है। एक दिन में आप इससे मुक्त नहीं हो जाएँगे, लेकिन जब उस ज्ञान में, उस guru में हमारी श्रद्धा होगी, उसका अभ्यास होगा, तो यह जो जड़ गुण है यह धीरे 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 हमारे अंदर से जाने लगेगा। और जैसे जैसे हमारे चेतन गुण पर उस जड़ गुण का आवरण कम होने लगेगा, वैसे वैसे क्या होगा, वैसे वैसे हमारी आत्मिक शक्ति बढ़ते जाएगी। इस पर हमने जब पिछले हफ्ता चर्चा किया था तो हमने समझने का प्रयास किया था किस प्रकार जब हम इस संसार में लगे रहते हैं तो हमारा सब कुछ मन के द्वारा होता है, और जैसे ही मन के हाथ में कंट्रोल जाता है, आत्मिक शक्ति कमजोर हो जाती है। तो जो vihangam yoga का अभ्यास है वह क्या है? वह सबसे पहले जो हम सभी जानते हैं, प्रथम भूमि का अभ्यास क्या है? अपने मन को कंट्रोल करना। तो मन को कंट्रोल करने से क्या होगा? मन को कंट्रोल करने से हमारी चेतना जो जा रही है प्रकृति में, भोगों में, वहाँ से हमारी चेतना धीरे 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 बाहर आएगी। गीता में भी इसकी चर्चा आई, अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। अभ्यास और वैराग्य के माध्यम से ही अध्यात्म पथ की चर्चा आई है। लेकिन वैराग्य से तात्पर्य क्या है? वैराग्य कभी भी कर्तव्यों से नहीं है, वैराग्य है मोह से, वैराग्य है अज्ञान से। लेकिन हम क्या करते हैं? हम ले लेते हैं वैराग्य अपने कर्तव्य से। घर छोड़ दिया, परिवार छोड़ दिया, कर्तव्य छोड़ दिया और कहा कि हमने वैराग्य ले लिया। और उस स्थिति में भी हमने अपने मोह से वैराग्य नहीं लिया। चले गए जंगल में, लेकिन चेतना लगी है वही परिवार में, बच्चे में, धन संपत्ति में।
जबकि गीता का ज्ञान क्या था? हमारे वैदिक वांग्मय का ज्ञान क्या है? वैदिक वांग्मय का ज्ञान है वैराग्य होना चाहिए अज्ञान से, वैराग्य होना चाहिए मोह से। स्वामी जी ने अध्यात्म पथ के लिए गृहस्थ आश्रम को सबसे उचित माना है। क्यों उचित माना है? क्योंकि गृहस्थ आश्रम एक ऐसा आश्रम है जहाँ पर आप अपने सांसारिक कर्तव्यों का निर्वाह करते हुए अध्यात्म पथ पर आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर आप वैराग्य की सच्ची परिभाषा को जीते हैं। वैराग्य की सच्ची परिभाषा क्या है? कि विलगाव हो मोह से, विलगाव हो अज्ञान से, अपने कर्तव्यों से नहीं। और गृहस्थ आश्रम में वही तो हम करते हैं, अपने सभी कर्तव्यों का निर्वाह करते हुए उस मोह से जो सांसारिक चीजों में लगी हुई है उससे हम वैराग्य लेते हैं और अध्यात्म पथ पर आगे बढ़ते हैं। कैसे आगे बढ़ते हैं? अभ्यास से। किसके अभ्यास से? विहंगम योग के अभ्यास से, सहज योग के अभ्यास से। स्वामी जी ने क्या कहा? बिना ज्ञान वैराग्य के प्रभु से मिलन न होए, जग बंधन छूटे नहीं, जन्म मरण दुख होए। तो बिना ज्ञान और वैराग्य का प्रभु से मिलन नहीं हो सकता, यह जग का बंधन नहीं छूट सकता। और जब जग का बंधन नहीं छूटेगा, प्राकृतिक गुणों की प्रगाढ़ता होगी, तब क्या होगा? जन्म और मरण का दुख होगा। इसीलिए स्वामी जी ने यहाँ चर्चा की कि सहज योग के अभ्यास से हम अपने जड़ गुणों का अभाव करें, और जड़ गुणों का अभाव करके क्या होगा? हमारे चेतन शुद्ध गुण प्रकट होंगे। जड़ गुण का अभाव कैसे होगा? जब हमारी चेतना जो इस प्रकृति में लगी हुई है, वह चेतना वहाँ से हट करके अंतर्मुखी होगी। स्वामी जी ने बड़े सुंदर भाषा में एक दोहे में कहा, मृग कुंडल में वास है, वन वन खोजत धाय, साहेब तुम्हारे पास हैं, बाहर खोजन जाए। जैसे मृग के नाभि में कस्तूरी का वास है, लेकिन उसको खोजता कहाँ है? पूरे जंगल में खोजता है। उसी प्रकार साहेब से क्या तात्पर्य है? साहब से तात्पर्य है उस आनंद के असीम स्रोत का, जिसकी खोज में हम संसार में भटक रहे हैं। जन्म काल से, जब से जन्म हुआ हम खोज क्या रहे हैं? सुखी तो खोज रहे हैं।
कभी परिवार में मिला, कभी भोजन में मिला, कभी नौकरी में मिला, और उस सुख के खोज में हम पूरे जीवन भटकते रहे। लेकिन स्वामी जी ने क्या कहा? वह सुख कहाँ है? साहेब तुम्हारे पास है, बाहर खोजन जाए। तो वह जो सुख है वो तुम्हारे पास है, तुम्हारे अंदर है और तुम उसको बाहर खोज रहे हो। कैसे? वैसे ही जैसे मृग के नाभि में कस्तूरी है, लेकिन खोजता कहाँ है? पूरे वन में खोजता है। फिर स्वामी जी ने क्या कहा? बाहर बाहर खोजते अंतर की सुधि नहीं, बिन सदगुरु पावो नहीं, भटकी मरो जग माही। तो भीतर की सुधि नहीं है, इसीलिए तो बाहर खोज रहे हैं। और वह सुधि होगा कैसे? बिना सदगुरु पावो नहीं, बिना सदगुरु उसकी प्राप्ति नहीं हो सकती। भटकी मरो जग माही। आप जग में भटकते रहिए, अलग अलग चीजों में उस सुख को खोजते रहिए, अपने प्राकृतिक गुण सत रज तम के माध्यम से उस गुण के प्रभाव से अलग अलग वस्तुओं में उस सुख को खोजिए, लेकिन वह मिलेगा नहीं। कब मिलेगा? जब सदगुरु मिलेंगे। तो हम सभी का सौभाग्य है कि हमें वह सदगुरु तो मिल गए, अब उनके बताए मार्ग पर हम सभी को चलना है। वह मार्ग क्या है? वह मार्ग है सेवा का, साधना का और सत्संग का, जिस साधना का वर्णन स्वामी जी ने इस दोहे में किया, सहज योग अभ्यास से, कि उस सहज योग का अभ्यास करो और जैसे जैसे उसका अभ्यास करेंगे ये सारे जड़ गुण हमारे अंदर से जाने लगेंगे। लेकिन हमारी समस्या क्या है? हमारी समस्या यह है कि इस प्रकृति में हम इतना उलझे हुए हैं कि सारे कार्यों को करने का समय तो है, लेकिन जब साधना का समय आता है, जब सेवा का समय आता है, तब क्या होता है? तब हमें बाहरी कार्य जो है वह प्रमुख लगने लगते हैं। हमारे अंदर विचार आता है कल से करेंगे, अच्छा आज पांच सेकंड बैठ लिए बहुत हो गया, दो मिनट बैठ लिए बहुत हो गया, कल से करेंगे। उदाहरण के लिए शाम का समय है, एक तालाब में कमल का फूल खिला हुआ है। यह कहानी स्वामी जी कई बार अपनी अमृतवाणी में कहे हैं, तो मैं आप सभी के सामने रखना चाहूंगा। बड़ा सुंदर कहानी है और हमारे इस इस चर्चा से बहुत ही जुड़ा हुआ है। स्वामी जी कहते हैं कि शाम का समय है, एक भंवरा जो है उस कमल के फूल से रसपान करने के लिए आता है। भंवरा जो है रसपान में लगा हुआ है, उसे अपनी भी सुधि नहीं है, लेकिन क्या होता है, उसी समय सूर्यास्त हो जाता है। और सूर्यास्त होने पर क्या होता है, जो कमल है उसका जो पट है वह बंद हो जाता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि सूर्यास्त होने पर कमल का जो पट है वह बंद हो जाता है। और भंवरा उसके अंदर है। भंवरा क्या सोचता है, सुबह होगा, कमल खिलेगा और मैं उससे निकल के उड़ जाऊंगा। वह इसी सोच में है, वह इस सोच में लगा हुआ है। तभी उस समय क्या होता है, हाथियों का एक झुंड, अभी सुबह होने में समय है, ब्रह्म मुहूर्त का समय है, और हाथियों का एक झुंड उस तालाब में पानी पीने आता है और उस पानी को पीते पीते एक हाथी उस कमल को भी खा जाता है। हमारी आपकी स्थिति भी वही है कि हम सोच रहे हैं कि कल से करेंगे, कल से करेंगे, कल से करेंगे, कल आने से पूर्व कहीं काल आ गया तो शायद हमारा वह विचार विचार ही रह जाएगा। इसीलिए तो कहा गया, कल करे काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होएगी बहुरी करेगा कब। यह बात हमारे सारे कर्तव्यों में लागू होती है और सबसे प्रमुख कर्तव्य, जो कर्तव्य इस शरीर के मिलने का है, उसमें तो विशेष रूप से लागू होती है कि इस पथ पर बढ़ने के लिए किसी विशेष समय, किसी विशेष मुहूर्त की आवश्यकता नहीं है। और बिना समय गवाए जैसे ही हम इस पथ पर बढ़ना शुरू करेंगे, वैसे ही इसके प्रभाव से हमारे ऊपर इस जड़ गुण का प्रभाव धीरे धीरे कम होने लगेगा। और जैसे जैसे जड़ गुणों का प्रभाव हमारे ऊपर कम होने लगेगा, हमारे चेतन गुण का प्रकटीकरण होने लगेगा, हमारे हमारे जीवन में हमारे चेतन गुण गुण प्रकट होने लगेंगे।
और जब हमारे चेतन गुण प्रकट होने लगेंगे तब क्या होगा? हमारी जो आत्मिक शक्ति है, हमारे जो आत्मिक बल हैं, वह पूर्ण रूप से प्रकट हो जाएँगे। और जब हमारी आत्मिक बल पूर्ण रूप से प्रकट हो जाएँगे तब क्या होगा? तब आत्मा पूर्ण ज्ञान से अपने उस लक्ष्य की प्राप्ति में बढ़ जाएगा। अभी जो है हम उस चीज को मान रहे हैं कि हमारे जीवन का लक्ष्य जो है परमेश्वर प्राप्ति है, लेकिन जब आत्मा का आत्मिक गुण जो है वह प्रकट हो जाएगा तब उस मान रहे बात को हम जान जाएँगे। क्यों जान जाएँगे? क्योंकि तब अज्ञान का आवरण नहीं रहेगा। और जब पूर्ण रूप से आत्मा के उस चेतन गुण का प्रादुर्भाव हो जाएगा तब आत्मा को इस बात का अनुभव रहेगा कि वास्तव में मेरे जीवन का लक्ष्य परमपिता परमेश्वर की प्राप्ति है। और जब उस बात को, आत्मा की उस बात को हम जान जाएँगे तब उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए और भी ज्यादा तेजी से हम आगे बढ़ेंगे। तो मेरे विचार से इस दोहे का यही अभिप्राय है। इसके वर्णन में यदि मेरे से कुछ त्रुटि हुई हो या मैं कुछ अलग दिशा में भटक गया हूं तो मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूं। इसे मेरी गलती समझकर क्षमा करेंगे। और इस दोहे से जुड़े हुए किसी और भाव को आप रखना चाहें या किसी और प्रश्न को रखना चाहें तो आप सभी कृपया आगे आएं और अपने भाव को रखें। धन्यवाद। जय श्री गुरुदेव।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सुधांशु जी, इस दोहे का इतना सुंदर और विस्तार से भाष्य समझाने के लिए। श्रोताओं से आग्रह है कि आपके अगर कोई प्रश्न है या फिर आप अपने विचार रखना चाहते हैं इस दोहे से संबंधित, तो प्लीज स्वयं को अनम्यूट करें और आगे आएं।
जी, मेरा एक आग्रह है, जितने भी इसमें श्रद्धालुगण जुड़े हुए हैं, वह पहला आग्रह तो यह है कि जो विहंगम योग का भूमि पूजन है उसके लिए रजिस्टर अगर नहीं किए हैं तो अभी भी कर लें, ताकि हम न सिर्फ भूमि पूजन में, आयोजन में, बल्कि उसके अगले दिन 12 अगस्त के बाद 13 अगस्त में फिर दर्शन के लिए भी हम प्लान करना चाहते हैं कि जितने लोग अलग-अलग क्षेत्र से आएंगे क्षेत्रीय स्तर पे उनके दर्शन की भी व्यवस्था अगले दिन की जाएगी। इसलिए अगर आप लोग रजिस्टर नहीं किए हैं कोई भी तो वो रजिस्टर कर लें भूमि पूजन प्रोग्राम के लिए। और दूसरा यह आग्रह है कि हम sadguru दर्शन के लिए हम सब अब तैयारी करें आज से। sadguru दर्शन की तैयारी में हमें क्या करना चाहिए? sadguru दर्शन की एक बाहरी तैयारी है कि हमें टिकट बुक करना है, जाना है, वहाँ पर समय से उपस्थित होना है। और sadguru दर्शन की एक आंतरिक तैयारी है। sadguru दर्शन की आंतरिक तैयारी में जब हम लगेंगे तब वास्तव में जड़ गुण जाते हुए हमें दिखेगा। यह मुझे भी तैयारी करना है और हम सबको तैयारी करना है। मेरे अंदर भी जड़ गुण जगे हुए हैं। हमारे जो भाव है, हमारी जो चेतना है, वह फंसी हुई है संसार में। तो कैसे हम आंतरिक तैयारी करें? कैसे हम अपने सारे कर्मों को विकर्म में परिणत कर दें? यही आंतरिक तैयारी है। कैसे हमारे कर्म विकर्म का रूप ले लें और विकर्म का आधार ही sadguru का स्मरण है। जो sadguru के स्मरण में किया जाए, कोई भी कार्य आप और मैं अगर guru से जुड़ने के लिए मैं करूं तो वो विकर्म का रूप ले सकता है। और sadguru दर्शन के पहले हम इतना विकर्म कर लें, इतना विकर्म कर लें, इतना विकर्म कर लें कि हमारे अंदर sadguru के प्रति प्रेम अपनी चरम सीमा पे पहुंच जाए।
तो आज से सदगुरु दर्शन के पहले तक में एक एक दिन हर एक कार्य करने के पहले, हर एक, चाहे आप भोजन ले रहे हैं, चाहे आप स्नान लेने जा रहे हैं, चाहे आप अपने ऑफिस का काम शुरू करने वाले हैं, हर एक कार्य के पहले हम सदगुरु का स्मरण करें। हर एक कार्य, हर एक कार्य के पहले, कुछ भी हो सकता है वो, लेकिन हर एक कार्य के पहले हम आज से सदगुरु का स्मरण प्रारंभ करें। अभी वर्तमान सदगुरुदेव वर्तमान स्वरूप में आ रहे हैं तो हम वर्तमान सदगुरु का स्मरण करें। अभी सदगुरु का जो वर्तमान स्वरूप है हम उन्हीं का स्मरण करें। जब हम स्मरण करते हैं तो यह भी हमारे अभ्यास का एक अंग बन जाता है, क्योंकि किसी भी अभ्यास में अभ्यास हम उसी चीज का करते हैं जिसमें हम अभ्यस्त नहीं हैं। हम अभ्यास किस चीज का कर रहे हैं? हम अभ्यास कर रहे हैं कि सुबह शाम हमारी चेतना जो संसार में दौड़ रही है उससे विलग हो जाए, हम कमलवत अवस्था में पहुंच जाएं, जो कीचड़ में रहते हुए भी उससे वो उठ जाती है, अलग रहती है, उस पे कीचड़ का प्रभाव नहीं रहता। सारे कर्तव्यों में, सारे कार्यों में हम निपुणता से उसको सिद्ध कर सके, उसे अपने पूर्णता की ओर हम शीघ्रता से पहुंचा सके। इसके लिए भी जरूरी है कि हमारा विलगाव हो संसार से, ताकि हम चेतना को एकाग्र कर सके, जहां चाहे वहां एकाग्र कर सके, मानसिक शक्ति का सदुपयोग कर सके अपने आधार से। तो इसलिए सदगुरु दर्शन की तैयारी हेतु हम, हम सब अपने भीतर आज से यह एक तैयारी शुरू करें कि सदगुरु स्मरण का अभ्यास हो।
सदगुरु स्मरण का अभ्यास हो, प्रतिपल अभ्यास हो, हर बहाना, कोई भी बहाना लेके आप सदगुरु को स्मरण करें, सदगुरु स्मरण का अभ्यास हो, फिर आप देखेंगे कि सदगुरु स्मरण में क्या शक्ति है, कैसे ये सहजता से हमारी साधना को भी एक अलग लेवल पे ले जाती है। इन्हीं दो आग्रह से मैं अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ और आप सबों से भी यह फिर से आग्रह करता हूँ कि अगर इस संदर्भ में आप सब भी कुछ कहना चाहते हैं कि आप कैसे इसकी तैयारी करेंगे, तो आप इसको साझा करें और सबके साझा, अपने अपने भाव के साझा होने से एक दूसरे को बल मिलेगा कि हाँ, हम अभी से कैसे जुटे इसके लिए, अपने भीतर की तैयारी हम कैसे करें। सब सब अपने बात को यहाँ पे रखें। जय सदगुरुदेव।
जय सदगुरुदेव विजय जी, और बहुत बहुत धन्यवाद इस बात को पुनः रखने के लिए और हम सभी को प्रेरित करने के लिए कि हमें सदगुरुदेव की तैयारी में जुट जाना चाहिए। तो जैसा विजय जी ने बताया, भूमि पूजन के लिए रजिस्टर करने का लिंक चैट में है, आप उसको उस लिंक को यूज करके आप रजिस्टर करा सकते हैं अगर अभी तक नहीं कराया है। और मैं श्रोताओं को आमंत्रित करना चाहती हूँ कि अगर आपके जो भाव हैं इसमें कि हम सदगुरु के आगमन के लिए, उनके दर्शन के लिए कैसे तैयारी कर सकते हैं, तो कृपया साझा करें।
जय सदगुरुदेव। मैं अपना कुछ भाव रखूंगा और रजिस्ट्रेशन के विषय पर रजिस्ट्रेशन का एक ही लिंक विजय जी ने भेजा था तो उस पर तो रजिस्टर कर दिया है। यदि कोई और लिंक होगा तो बता दीजिएगा। और भाव ये था कि जैसा विजय जी ने बोला, सुधांशु जी ने भी बोला कि निरंतर जो है सदगुरु का स्मरण करने से या उनकी सत्संग सुनने से जो है, जैसा मुझे लगता है कि उससे काफी लाभ प्राप्त होगा, जिससे उनकी भक्ति की ओर और ज्यादा भाव बढ़ेगा। और और हर वक्त जो है स्मरण करते रहने का अभ्यास। मेरे ख्याल से मेरा प्रश्न ये था कि जैसे जो प्रथम स्थल में जो होता है कि मन को कंट्रोल करने की बात करी सुधांशु जी ने, और जैसे बोलते हैं ना कि हर व्यक्ति का अपना अपना स्ट्रेंथ होता है, और और हम लोग जिस हिसाब से डेवलप हुए हैं, अपने वीकनेस को इम्प्रूवमेंट करना बहुत कठिन होता है काफी लोगों के लिए, पर अपने स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्गर बनाना वो ज्यादा आसान होता है। जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में जो है, अगर आप केमिस्ट्री में वीक हैं तो आप कितना भी मेहनत कर लें वो बहुत कठिन हो जाएगा उसमें बिल्कुल अच्छा अव्वल नंबर लाने के लिए। लेकिन अगर मैथ में बहुत अच्छे हैं तो और अच्छा बन सकते हैं। तो उस भाव के अनुसार जैसा मुझे लगता है कि यदि मन का कंट्रोल करना यदि कठिन हो रहा है, पर मन को जहां भी डाल रहे हैं वहीं अगर guru नजर आ रहे हैं, गोविंद नजर आ रहे हैं, तो उसके बारे में आपका क्या आ, आ, भाव है, थोड़ा उस पर थोड़ा एनलाइटन कीजिएगा। धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद निरंजन जी आपके प्रश्न के लिए, और मैं आग्रह करूंगी विजय जी से कि आप इस प्रश्न को लें।
जी, जय सदगुरुदेव। ये बहुत अच्छी बात कही निरंजन जी ने कि जो हमारे वीकनेस हैं, हम वीकनेस पे फोकस ना करके अगर स्ट्रेंथ पे फोकस करते हैं तो उससे हमारा जीवन आसान रहता है। सदगुरुदेव ने भी स्वर्वेद में एक बड़ी अद्भुत बात बताई। उन्होंने कहा कि एक सेवक के अं-, अंदर अनेक अवगुण हो सकते हैं, लेकिन उन अवगुणों की कोई, वो अवगुण उनके लिए अवरोध नहीं बनते अगर वो बस एक गुण पे कंसंट्रेट करते हैं, वो है सेवा गुण। अगर वो अपने अंदर सेव्य भाव को दृढ़ करते चले जाते हैं तो जिन अवगुणों से वो युद्ध करना चाह रहे थे, जिन्हें वो सुधारना चाह रहे थे, उन्हें अलग से सुधारने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। अगर उनके अंदर सेव्य भाव, सेवा करने की भावना, प्रेम भाव, sadguru के प्रति समर्पण भाव, बस उसी पे वो ध्यान देने लगते हैं तो आपे आप सारे अवगुण दूर होते चले जाते हैं। और न सिर्फ अवगुण दूर होते हैं बल्कि सद्गुण का भी प्रादुर्भाव होने लगता है, वह वह उठने लगता है, प्रकट होने लगते हैं।
तो इसलिए ये बड़ी अच्छी बात छेड़ी अभी निरंजन जी ने कि हमारे अंदर अनेक वीकनेसेस हो सकते हैं, लेकिन एक बात ध्यान देने वाली है कि ये सारे वीकनेसेस जो होते हैं वो आत्मा का निज गुण नहीं होता, बल्कि उसके ऊपर मन बुद्धि का जो आवरण है और उसके अंदर जो संसार का संबंध है, उसकी वजह से उन अवगुणों का एक लेयर बन जाता है। लेकिन आत्मा का वह निज चेतन गुण वह होता नहीं है। आत्मिक स्तर पे सब उतने ही बलवान हैं। इसलिए आध्यात्मिक यात्रा हेतु हमें जिन गुणों की आवश्यकता है वो हमारे भीतर ही है और सबके भीतर है, बस उसे प्रकट करने की देर है। और अगर हम आध्यात्मिक यात्रा के दृढ़ता की ओर ही सिर्फ अगर ध्यान दें कि कैसे मेरा आध्यात्मिक पथ और अग्रसर हो, चाहे हम जो भी कार्य कर रहे हैं, अगर उस कार्य को भी हम इसी लक्ष्य की ओर समर्पित कर दें कि मैं जो भी कर रहा हूं, जो संसारिक दृष्टिकोण से छोटा बड़ा कुछ भी हो सकता है, अगर एक कोई बड़ा काम कर रहा है लेकिन उसके उस कार्य से उसके आध्यात्मिक प्रगति में बाधा आ रही है, तो उससे बेहतर कार्य अन्य कुछ और छोटा भी हो सकता है अगर उससे उसको आध्यात्मिक यात्रा में सहायक सिद्ध हो रहा है, मदद मिल रही है, क्योंकि मूल तो आध्यात्मिक यात्रा ही है। तो इसलिए आध्यात्मिक यात्रा में जिन गुणों की आवश्यकता है उसमें सबसे प्रमुख गुण जो है वो है सेवा और समर्पण का गुण। जितनी बाकी वीकनेसेस हैं हमारी, उसको अगर हम जबरदस्ती रोकने का प्रयास करेंगे तो प्रथम परंपरा सदगुरु धर्मचंद देव जी महाराज ने भाष्य में यह लिखा है, स्वर्वेद में जैसे कहा गया कि मन को रोको विषय से, जो नहीं माने हार, तब रोको निज देह को मन मत मारे विचार।
कि हमारा मन जो है अनियंत्रित होकर विषयों की ओर भागता है, तो उसे रोकने का प्रयास करो। अगर वो मन नहीं मान रहा है और आप एकदम क्रियान्वित हो रहे हैं उस कृत को या उस दुष्कृत को करने के लिए, तब कम से कम उस समय अपने शरीर को रोक लो कि नहीं, मेरा मन तो कर रहा है, लेकिन तब भी मैं मन महसूस करके मन को और अपने शरीर को नियंत्रित करके उस दुष्कृतता से मैं बच जाऊं, इसका प्रयास करो। लेकिन यह कहते हुए फिर प्रथमाचार्य देव जी लिखते हैं, लेकिन यह करना कठिन है, यह करना आसान नहीं है। तो उसके बदले में इसीलिए सदगुरुदेव फिर कहते हैं कि अगर हम सिर्फ sadguru का आधार पकड़ना शुरू कर देते हैं, तो जिस प्रकार से शुद्ध जल के प्रवाह के संपर्क से हमारे तन से अशुद्धता स्वतः ही दूर होने लग जाती है, वैसे ही sadguru के सत्य ज्ञान और सत्य स्वरूप से जब हमारा स्नान होना प्रारंभ होता है तो हमारे सारे दुर्गुण स्वतः ही धुलने लग जाते हैं। इसलिए हमें अपने वीकनेसेस, जिनके जो भी राग है, तरह तरह का लोभ है, हम जान रहे हैं कि ये गलत है, इसको मुझे नहीं करना चाहिए, उन सब का चिंतन छोड़ करके अगर हम योगाभ्यास का चिंतन प्रारंभ करें, सहज योग अभ्यास का चिंतन प्रारंभ करें कि कैसे मैं प्रत्येक दिन सुबह और शाम ध्यान कर सकूं, और उसके लिए sadguru से प्रार्थना प्रारंभ करें कि हे सदगुरुदेव, मेरा मन दूषित है, मैं सही समय से ध्यान साधना भी नहीं कर पा रहा हूं, कृपया आप दया करें। जब इस तरह की प्रार्थना पे ही हम सिर्फ ध्यान देते हैं, और अगर सहज योग अभ्यास यानी vihangam yoga अभ्यास जब हमारा प्रारंभ हो जाता है, तो सदगुरुदेव कहते हैं कि हमारे दुर्गुण अगर हटेंगे तो वो योग के अभ्यास से ही हटेंगे। कई बार हम लोग के अंदर यह भावना आती है कि मैं तो अभी सेवा कर रहा हूं और सेवा से, सत्संग सुनने से भी तो मेरा मन स्वच्छ हो ही जाता है।
यह बात सत्य है कि सेवा और सत्संग से भी हमारा मन स्वच्छ होता है, लेकिन समय से हमारे भीतर जो भाव होते हैं सेवा के प्रति, जो सत्संग के प्रति, वह धीरे धीरे एक दिनचर्या की ओर परिणत हो जाता है। मानो यह एक रूटीन बन गया है कि अच्छा समय हो गया है, अब मैं जुड़ जाऊँ सत्संग में, अच्छा ये कार्य है, वह सेवा जो है एक कार्य का रूप ले लेता है। लेकिन असल में सेवा का जो जान है, जो उसका प्राण है, सेवा का प्राण ही है sadguru का स्मरण, सेवा का प्राण ही है सेव्य भाव। बिना सेव्य भाव, बिना भीतर में sadguru के प्रति प्रेम भाव, समर्पण भाव, सेवा भाव के अगर कोई सेवा कार्य कर रहा है तो उसका फल तो मिलेगा, लेकिन फिर वह विकर्म का रूप नहीं लेगा, वह शुभ कर्म का रूप लेकर के हमें हमारे जीवन में उन्नति को प्रदान करेगा। क्यों कोई व्यक्ति पैदा लेता है और उसके जीवन में भाग्य ही भाग्य होते हैं, मानो उसे कुछ करना नहीं पड़ता, उसके जीवन में सब अच्छा ही होता है। क्यों? क्योंकि उसने ऐसे ही कुछ शुभ कर्मों को किया रहता है जिसकी कमाई उसके अंदर रहती है। लेकिन क्या हमारी भौतिक उन्नति हमारे आध्यात्मिक उन्नति के बराबर है? तो ऐसी बात नहीं है। मूल कमाई तो आध्यात्मिक उन्नति है। तो जब हमारे सेवा कार्य में सेव्य भाव का अभाव होने लग जाता है, तब हमारा विकर्म जो है पुनः कर्म का रूप लेने लग जाता है। हमारे जो विकर्म है वह पुनः कर्म का रूप लेने लग जाते हैं। यानी जो भी हम अब सेवा के नाम पर कर भी रहे हैं उसमें sadguru का स्मरण हट गया। तो हम क्या कर रहे हैं? हम शुभ कर्म कर रहे हैं, हम सेवा कार्य को कर रहे हैं, लेकिन वह शुभ कर्म हो रहा है क्योंकि हमने sadguru का आधार वहां पर से हटा दिया। तो जब वो रूटीन बन जाता है, मुझे ये करना है, लेकिन उसमें sadguru को हम, हमारे भीतर sadguru के प्रति प्रेम नहीं, आ, आ, जैसे कहते हैं सागर, सागर के ऊपर लहरें दौड़ती है, लहरें उछलते रहती है, तो हमारे अंदर प्रेम उछल नहीं रहा है, प्रेम का सागर अंदर जो है वो मानो सूख गया, उसमें लहरें नहीं रही। तो जब सेवा कार्य करते करते जब हमारा भाव इस तरह से धूमिल होने लगता है, तो फिर हम देखेंगे कि हम बरसों से सेवा कर रहे हैं लेकिन हमारी उन्नति नहीं होती। हालांकि वह धन अवश्य इकट्ठा होता है, वह पुण्य का धन। ये सारे सेवा कार्य चाहे मन से किया जाए या बेमन से किया जाए, सबका फल है। sadguru कभी भी किसी चीज का ऋण नहीं रखते। यही तो sadguru सेवा का प्रताप भी है कि या तो वो हमें भौतिक उन्नति दे देते हैं और नहीं तो आध्यात्मिक उन्नति देते हैं। जो बेमन से करता है उसको भौतिक उन्नति तो मिलता ही मिलता है, लेकिन जो श्रद्धा से करता है, भक्ति से करता है, उसको भक्ति ही मिल जाती है। इसलिए sadguru सेवा कार्य में हमारा लक्ष्य क्या है? अगर हमारा लक्ष्य है आध्यात्मिक उन्नति, तो यह बहुत ही आवश्यक है कि साथ में हम योगाभ्यास पे भी ध्यान दें, क्योंकि योगाभ्यास ही है जिसमें वस्तुतः हमारे संस्कार जो हैं, जो शुभ संस्कार है वो फिर उदय अवस्था में स्थिर रहते हैं और जो अशुभ संस्कार हैं वो सुप्त अवस्था में पहुंच जाते हैं और वहीं पे वो दीर्घ काल तक फिर रहते हैं। हम शुभ संस्कारों से सदैव प्रदीप्त रहें, हमारे भीतर शुभ संस्कारों का उजाला बना रहे, इसके लिए योगाभ्यास अत्यंत आवश्यक है। जब तक हम ध्यान में बैठते नहीं हैं, मात्र सेवा और सत्संग के सतही प्रयास से हम सच पूछिए तो आध्यात्मिक उन्नति को नहीं प्राप्त कर पाते। लेकिन जिनकी जिनकी चेतना sadguru में लग गई है, जो सेवा कर रहे हैं वो इतने प्रेम से कर रहे हैं, इतने उत्साह से कर रहे हैं कि उनके भाव में कभी कमी नहीं आ रही है, तब तो उनके लिए वही साधना भी बन जाता है। लेकिन क्या हमारा वह स्थिति है? इसका आकलन हमें करते रहना चाहिए। क्या हम सत्संग में बैठते हैं तो मानो हम साधना ही कर रहे हैं, क्या ऐसी स्थिति हमारी रहती है? हम इसका आकलन स्वयं कर सकते हैं। सत्संग और सेवा की वह चरम सीमा पर अगर हम नहीं है तो हम यह जो ट्राइपोड है, जो ये तीन लेग है, तीन पैर है हमारे प्रगति का, सेवा, साधना और सत्संग, इसमें से हम किसी को नहीं छोड़ सकते, क्योंकि अभी हम खड़े नहीं हो सकते हैं। सिर्फ सेवा और साध, सिर्फ सेवा और सत्संग के दो पैर पे भी हम खड़े नहीं हो पा रहे हैं आध्यात्मिक इस यात्रा में। हमें तीसरे पैर की भी आवश्यकता है।
अगर हम ईमानदारी से अपने आप का आकलन करें तो। तो इसलिए योगाभ्यास योगाभ्यास को हम नकार नहीं सकते। धीरे धीरे इसका अनुभव हमें स्वयं भी हो रहा है कि साधना के अभाव में मात्र सेवा और सत्संग से भी हमारी आध्यात्मिक प्रगति में वह गति नहीं मिल पाएगी। यद्यपि उनकी मिलती है जो उत्तम कोटि के शिष्य होते हैं। उनको तो क्या है, उनको तो साधना मात्र छह महीने ही करना होता है। इसलिए sadguru उनको सेवा और सत्संग से ही उनकी उस स्थिति को बरकरार रखते हैं। और जब उनसे साधना करवानी रहती है, सदगुरुदेव उन्हें साधना का आदेश देते हैं, फिर वह छह महीना का साधना करके अपनी यात्रा पूर्ण कर लेते हैं। हमें क्या करना है? हमें तो तीनों करना होगा, सेवा, साधना और सत्संग। और इसी को अपने जीवन का आधार बनाना होगा। हमारे जीवन में क्या कमियाँ है, क्या हमारे वीकनेसेस है, ये हमारे विषय है ही नहीं। सदगुरुदेव ने कहा कि बस इसी तीन चीज को जीवन का सार बना करके बस हमें चलना है, बाकी सब स्वतः ही इससे हो जाएँगे। हमें उसका कोई आकलन भी नहीं करने की आवश्यकता है। आकलन बस यही करना है कि मैं सेवा सेवा भाव से कर रहा हूँ कि नहीं, मैं सत्संग में भी सेव्य भाव से बैठ पा रहा हूँ कि नहीं। बोलिए सदगुरुदेव की जय। Over to you, Neetu ji.
बहुत बहुत धन्यवाद विजय जी। आ, मार्गदर्शन के लिए और आपने जो आ, जो पॉइंटर्स दिए हैं जिससे हम अपना चिंतन कर सकते हैं अपने अंदर कि हम कहाँ हैं और हम अपने आप को सुधार सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद विजय जी। और मैं पुनः श्रोताओं को से आग्रह करूँगी कि आपके पास और भी जो विचार हैं कृपया आगे रखें ताकि हम सबकी उन्नति हो सके और जो समय हमारे पास उपलब्ध है अभी स्वामी जी के आगमन तक, उसको हम अच्छे से अच्छे आ, उस समय को यूज कर सकें अपनी तैयारी के लिए।
जय सदगुरुदेव, बहुत बहुत धन्यवाद विजय जी इस चीज को स्पष्ट करने में। और एक छोटा प्रश्न एक और है कि जो हम हर दिन यदि सैव भाव से यदि अपना हर दिन का जो एक्टिविटीज होता है, बिजनेस, जॉब, चाहे जो भी कह लें, वो सब सद्भावना से यदि उनको आ, किया जाए आ, जिसमें जो लोभ, क्रोध, मोह की थोड़ी भी जगह ना हो, क्या वह साधना में आता है या सेवा में आता है, किसमें आता है? उसके ऊपर यदि आप थोड़ा कमेंट करें। Thank you.
जी जी, वह साधना में ही आएगा, क्योंकि साधना मात्र बैठने का नाम नहीं है। साधना का अर्थ ही है कि जिसको हम साध रहे हैं, यानी हमारे अंदर कैसे एक गुण की स्थिरता हो, जो धर्म के गुण है उसकी स्थिरता हमारे अंदर बने, उसको हमने साधने का जो भी प्रयास किया उसका नाम साधना है। तो साधना कई प्रकार के होते हैं। साधना व्यवहारों का भी होता है, साधना भावों का भी होता है, और साधना योगाभ्यास का भी होता है। तो योगाभ्यास मतलब ध्यान में बैठने की जो साधना है, इसके ये सब बाकी सहा और एक और बड़ी अच्छी बात जो है संतों ने कहा कि एक बार एक व्यक्ति जो है निराशा भाव से संत के प्रति कहता है कि मैंने तो सत्य आचरण पे चलने का जो है प्रयास किया, लेकिन मैं पाता हूँ कि जो दुनिया है वह झूठ की दुनिया है, फरेब की दुनिया है, वह हमें आगे बढ़ने में सत्य आचरण जो है उल्टा मेरे लिए वो रुकावट बन जाती है। तो ऐसे में तो कोई कैसे सच्चा बन के रह सकता है? मैं प्रगति नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं सत्य आचरण पे चल रहा हूँ। मैं अगर झूठ का सहारा लेता तो और अच्छा हो जाता। तो ऐसे में संत कहते हैं कि सत्य आचरण पे जो चलने का भाव बना लेता है, वह सत्य आचरण पे तो तभी है जब उसका, उसकी दृष्टि सत्य पे ही टिक जाती है। उसको फिर यह दिखता नहीं है कि मेरी प्रगति हो रही है कि मेरी दुर्गति हो रही है। वह तो अपने उस सत्य आचरण में ही प्रसन्न हो जाता है और उसी से उसकी आत्मा बलवान होते चली जाती है।
अगर हम यह देख रहे हैं कि मेरे सत्य आचरण से मेरी भौतिक उन्नति उस गति से नहीं हो रही है जिस गति से झूठ की जिंदगी वालों की हो रही है, इसका मतलब है कि हम सत्य आचरण पे नहीं है। अगर हमारी दृष्टि इस पे है कि मेरी प्रगति क्यों नहीं हो रही है, इसका मतलब हम सत्य आचरण पे नहीं है, हमारी दृष्टि प्रगति की ओर है, हमारी दृष्टि सत्य की ओर नहीं है। जब हम सत्य की ओर देखते हैं, प्रेम की ओर देखते हैं, भक्ति की ओर देखते हैं, हमारे लिए वही दुनिया बन जाती है। और बाकी हम कर्तव्य निर्वाह करते हैं, हर कर्तव्य निर्वाह में भी उसी सत्य का, उसी धर्म का, उन, उन्हीं गुणों का आश्रय लेते हैं और प्रयास करते हैं कि हमसे ये गुण अलग ना हो। जब ऐसा करते हैं तो ऐसा बात नहीं है कि हमारी दुर्गति ही हो जाती है, ऐसा भी नहीं है। लेकिन वह झूठ फरेब करके जो प्रगति को प्राप्त कर रहा है, वह प्रगति उनके लिए निरर्थक हो जाता है। लेकिन हमारे लिए धीमी प्रगति भी अगर धर्म के आश्रय से हो, गुणों के आश्रय से हो, सद्गुणों के आश्रय से, सत्य के आचरण से हो, तो वह धीमी प्रगति भी हमारे लिए उससे ज्यादा सुखदायक होती है। मूल में तो सुख ही है, सुख मिलना चाहिए, प्रसन्नता हो, भीतर में स्थिरता हो, शांति हो। वह शांति, वह सुख सत्य के आचरण से ही मिलता है। इसलिए हम सब गुणों का पुजारी बने। कहते हैं ना कि अर्थ का पुजारी नहीं, गुणों का पुजारी बने, कि हम अर्थ में धीमा रहे कोई बात नहीं, लेकिन हमारे अंदर जो गुण है उसकी प्रगाढ़ता हो, हम उसमें धनी बने। धनवान हम बने तो अपने गुणों से धनवान बने। जब हम बस उसी पे अपना फोकस कर देते हैं तो फिर क्या, फिर तो उसी में आनंद ही आनंद रहता है। और यह दिखता ही नहीं है कि कौन कितना प्रगति कर रहा है। हमें तो यह दिखता है कि मैं कितना सुखी हूँ। खुद ही खुद ही अनुभव होने लगता है अपने गुणों से। आप खुद ही उस शांति, उस स्थिरता को अनुभव करने लगते हैं जिसके आगे बाकी सब फीका हो जा, हो जाता है। मैं ये कहते कहते आपके प्रश्नों से हो सकता है अलग हो गया होऊंगा, तो अगर कुछ और विशेष इसमें बात रखनी है तो आप मुझे फिर से पूछें। जय श्री गुरुदेव।
जय सदगुरुदेव।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। आई थिंक इट वाज बहुत क्लियर हो गया, बहुत स्पष्ट था, बिल्कुल अच्छा लगा सुन करके। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद निरंजन जी। आ, मैं पुनः श्रोताओं को आमंत्रित करूँगी कि हम एक दो मिनट लेके अगर किसी के पास कोई और प्रश्न है, आ, अपने समय का कैसे सदुपयोग करें और कैसे तैयारी करें सदगुरुदेव के आगमन की, तो कृपया पूछें।
जय सदगुरुदेव सभी को।
जय सदगुरुदेव शिखा जी।
जी तो आ, मेरा तो विजय भैया ने सब कुछ तो कवर कर ही लिया है और आ, मैं तो बहुत ही आ, नीच कोटि की हूँ, तो आई डोंट इवन फील कि मैं एलिजिबल हूँ ये बोलने के लिए। लेकिन आ, ये एक बात हेमंत जी ने बहुत पहले बोली थी कि प्रार्थना में बहुत शक्ति होती है। तो हम लोग ऑफन प्रार्थना को आ, सिर्फ मटेरियल चीजों में लगाते हैं, ये मिल जाए वो मिल जाए, जैसा सुधांशु जी बता रहे थे ये हमेशा हम लोग मटेरियल चीजों में ही प्रार्थना करते हैं। लेकिन आ, अगर प्रार्थना sadguru से हमेशा ये रहे कि जैसे मेरे केस में मैंने क्या देखा है, आ, मेरे फेजेस आते हैं, एक फेज में meditation हो रहा है, बहुत अच्छे से हो रहा है, फिर आ, जैसा सुधांशु जी आज समझा रहे थे, हम लोग जहाँ प्रायोरिटी देना चाहिए वहाँ प्रायोरिटी देते नहीं हैं, फिर बाकी कर्म कांड में फंस जाते हैं और वो छूट जाता है। तो मेरी sadguru से हमेशा यही प्रार्थना होती है कि स्वामी जी अपने से जोड़े रखें, मन के भाव को वैसा बना के रखें कि आपसे कभी विमुख ना हो। तो आ, और उसी में फिर वो फेज होता है, वृत्ति उस टाइम पे कैसी होती है कि आप जुड़ जाते हैं, साधना हो रही होती है, फिर छूट जाती है। तो वो एक प्रार्थना मेरा हमेशा रहता है कि स्वामी जी इस कड़ी को टूटने ना दें, ये जो हो रहा है इसको चलते रहने दें। और दूसरा मैंने क्या देखा है अपने एक्सपीरियंस के लेवल पे कि जब आप साधना आपका रेगुलर होता है तो ये डिफरेंस है विहंगम योग वर्सेस बहुत सारे और जो ऑर्गेनाइजेशंस के मैं सुनती हूँ एवरी नाउ एंड देन, कि वो कहते हैं कि you know become kind, become you know joyful. तो वो सारी चीजें जब आप साधना कर रहे होते हो तो ऑटोमेटिकली हो रही होती हैं। तो यू नो यू बिकम, मतलब पता नहीं इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाए, बट uh, अंदर से आपका जो uh, जो एक आत्मा के लेवल पे तो नहीं, जो आपका बिहेवियर है वो भी काफी चेंज करता है। जस्ट uh, जस्ट साधना के द्वारा। मैं कभी अपने आप को फोर्सफुली वो चीज नहीं करने की कोशिश करती हूँ कि ओ let me become more forgiving और let me become kind, वो सारी चीजें खुद ही होने लगती है जब आपका साधना रेगुलर हो जाता है। तो आ, कल जैसे मैं आ, स्वामी जी का कल जन्मदिन था तो आ, रात के टाइम पे हम लोग आ, थोड़ा बैठे थे पूजा करने के लिए। तो उस टाइम पे एक विचार मन में आया कि sadguru आपने तो सब कुछ दिया और किसी चीज की आवश्यकता नहीं हो। तो कभी-कभी वो थैंकफुलनेस कि मेरे पास जो है वो बहुत है, अब आप मुझे आध्यात्मिक पथ पे आगे लेकर बढ़े। तो आ, वही प्रार्थना में बहुत बड़ी शक्ति होती है और वो विजय भैया ने ऑलरेडी कवर किया है। एंड ये बात मैं जब भी मैं प्रार्थना करती हूँ तो मुझे हेमंत जी की ये बात याद आती है कि प्रार्थना में बहुत बड़ी शक्ति होती है। तो जब आप शुद्ध भाव से प्रार्थना करते हैं तो sadguru शायद उसको अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको जरूर देंगे। जय सदगुरुदेव।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद शिखा जी आ, अपने सुंदर विचार रखने के लिए। और अगर हम कुछ भी नहीं कर पाए तो हमें पता चलता है कि हमारे अंदर दुर्गुण है और जो हम करने का प्रयास कर रहे हैं वो हमसे नहीं हो रहा, तो हम प्रार्थना तो एक चीज है जो करते ही रह सकते हैं, क्योंकि हम, हमें आभास हो जाता है कि हम जो बताया गया है, जो तीन पिलर्स हैं वो हम नहीं कर पा रहे हैं, तो हम लोग प्रार्थना अवश्य करते रहें, निरंतर करते रहें और sadguru देव की कृपा हम पर हमेशा बनी रहे कि हम जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। तो आ, समय को देखते हुए हम अब आ, सत्संग के अगले सत्र में जाते हैं। यह है वॉरियर ऑफ द वीक। हम सभी जानते हैं कि ध्यान करने का सबसे अच्छा समय ब्रह्म मुहूर्त तीन बजे से पांच बजे के बीच होता है, लेकिन हम हम में से ज्यादातर लोग ऐसा करने में असफल रहते हैं। इसे प्रोत्साहित करने के लिए naivy ने इस कार्यक्रम की शुरुआत की, जहां प्रतिभागी ब्रह्ममुहूर्त वॉरियर नामक व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होते हैं। प्रत्येक प्रतिभागी स्वयं ब्रह्ममुहूर्त में उठकर ध्यान का अभ्यास करते हैं। शामिल होने के लिए कोई सत्र नहीं है। एक बार जब वे ध्यान कर लेते हैं तो ग्रुप पर अपनी स्थिति डन के रूप में भेज देते हैं, मैसेज के रूप में, जो और लोगों को भी प्रेरित करता है। यदि आप व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होने के इच्छुक हैं तो कृपया हमें बताएं और हम आपको लिंक भेज सकते हैं। तो इस सप्ताह के वॉरियर ऑफ द वीक निम्नलिखित हैं और इन्होंने सप्ताह के प्रत्येक दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर साधना की है, निरंतर साधना की है। इस सप्ताह के वॉरियर्स हैं सूर्य अलम राजू जी, तेजिंदर जी, भगवती पटेल जी, प्राची क्षीरसागर जी, योगेश क्षीरसागर जी। इस सप्ताह के इंडक्टीज वे शिष्य हैं जिन्होंने इस सप्ताह में ब्रह्म मुहूर्त में उठकर कम से कम एक दिन या उससे अधिक दिन साधना की है। इंडक्टीज इस सप्ताह के निम्नलिखित हैं। अमित तालेकर जी, माया जी, लालमणि जी, विनीता जी, दीप्ति जी, श्रीरंग जी, रंजनी जी, रंजीता जी। आप सभी वॉरियर्स और इंडक्टीज को हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई और आभार, और सदगुरुदेव से प्रार्थना है कि आप लोग ऐसे ही इस अमूल्य समय का सदुपयोग करते रहें और हम सभी को प्रेरित करें। अब हम आज के सत्संग के अंतिम चरण में पहुंच गए हैं। इस चरण में हम वंदना, आरती और शांति पाठ करेंगे। गुरु वंदना के माध्यम से हम गुरु चरणों में भक्ति अर्पित करते हैं। सूर्या जी से आग्रह है कि वे वंदना के अंतिम चार लाइन सदगुरु चरणों में अर्पित करें। आप सूर्या जी।
जय सद्गुरुदेव। प्रभु कल्प संत समाज उत्तम सर्वधर्म आचार्य है, जीवनाध्य आश्रित सिंधु के है, विश्व पथमय कार्य है। प्रभु सत्य संत समाज तेरा आप रक्षा कीजिए, जन सदा फल ज्ञान भक्ति वृद्धि दिन दिना कीजिए। बोलो सद्गुरुदेव भगवान की जय। बैक टू you ma'am.
धन्यवाद सूर्या जी। आरती के माध्यम से हम संशय को दूर करने की मांग करते हैं और सदगुरु चरणों में अपने आप को समर्पित करते हैं। सूर्या जी से आग्रह है कि वे आरती के अंतिम पंक्तियों को सदगुरु चरणों में अर्पित करें एवं आप सभी लोगों से प्रार्थना है कि अपने स्थान पर खड़े हो जाएं आरती के लिए। आप सूर्या जी।
आरती। गुरुमूर्ति गति चंद्रमा सेवक नयन चकोर, पलक पलक निरखता रहे गुरु मूर्ति की ओर।
श्वेत श्वेतमय श्वेत है, श्वेत श्वेतमय श्वेत, तीन पाद अमृत भरा, श्वेत महानद श्वेत, अष्ट चक्र सब शून्य पर, धर अधरा के पार, तहा सदा फल घर किया, भूली पड़ा संसार, भूली पड़ा संसार। जय सदगुरुदेव। Back to you ma'am.
जय। धन्यवाद सूर्या जी। आप सभी लोगों से आग्रह है कि आप अपने स्थान पर वापस बैठ जाएं शांति पाठ के लिए। शांति पाठ विश्व की शांति एवं मंगल कामना के लिए है। सूर्या जी से निवेदन है कि वे अंतिम चार लाइन से शांति पाठ करें। आप सूर्या जी।
जय सदगुरुदेव। हे प्रभु शांति स्वरूप हो, शांति शांति मैं शांति, शांति शांति जन शांति हो, पूर्ण शांति मय शांति। हे प्रभु शांति प्रदान कर, दूर हो सर्व अशांति। देव सदा फल शांतिमय, शांति शांति सुख शांति। सदगुरुदेव भगवान की जय। Back to you ma'am.
धन्यवाद सूर्या जी। आपने बड़े ही सुंदर और भावपूर्ण वाणी में वंदना, आरती एवं शांति पाठ से सत्संग को समापन की ओर ले गए। आपका बहुत बहुत आभार। आप सभी की सेवा से आज का यह सत्संग सफल हुआ। North America Institute of Vihangam Yoga पिछले कुछ वर्षों से US और नॉर्थ अमेरिका में वर्चुअल सत्संग आयोजित कर रहा है। इससे संबंधित कोई भी प्रश्न info at the rate vihangam yoga dot O R G पर ईमेल के रूप में भेजा जा सकता है। अब यहीं पर सत्संग को हम समाप्ति की घोषणा करते हैं। मैं सबसे पुनः आग्रह करूंगी कि जो समय हमारे पास उपलब्ध है सदगुरुदेव के आगमन तक, उसका हम सदुपयोग करें और, और इस पर निरंतर चिंतन करते रहें कि हम कैसे अपनी आध्यात्मिक उन्नति कर सकते हैं।
जो भी लोग आज के सत्संग से जुड़े हैं सभी को धन्यवाद तथा आप सभी से आग्रह है कि आज के सत्संग में हमने जो भी सीखा है उसे अपने जीवन में उतारें एवं अपने अंदर चिंतन करें। मैं आग्रह व्यक्त करना चाहूंगी सुधांशु जी, शिखा जी, विजय जी, निरंजन कुमार जी, सूर्य जी, श्रीरंग जी, निरंजन जी का, जिनकी सेवा से यह सत्संग सफल हुआ, और आप सभी से जिन्होंने आज का यह सत्संग ज्वाइन किया। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे इसी समय इसी वर्चुअल मीटिंग पर हिंदी साप्ताहिक सत्संग के लिए। मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपका दिन और सप्ताह मंगलमय हो और जीवन में खुशियां आए। आप सभी को जय सद्गुरुदेव।